जिसे बहुत कुछ दिया जाता है, उसे बहुत कुछ परखा जाता है। नोवाक जोकोविच ने रविवार को पेरिस ओलंपिक 2024 टेनिस फाइनल में कार्लोस अल्काराज के खिलाफ प्लेस्टेशन जैसे प्रदर्शन को अपने करियर की सबसे बड़ी उपलब्धि करार दिया। क्या इसका मतलब यह है कि जोकोविच अपना करियर golden slam पूरा करने के बाद संन्यास ले लेंगे? नॉले को ऐसा नहीं लगता। शीर्ष वरीयता प्राप्त खिलाड़ी का अभी भी मानना है कि उनके पास अभी बहुत कुछ बचा है, क्योंकि सर्बियाई खिलाड़ी लॉस एंजल्स गेम्स 2028 में अपनी ट्रॉफी कैबिनेट में मायावी ओलंपिक गोल्ड को शामिल करने के बाद सुर्खियाँ बटोरना चाहते हैं। नोवाक जोकोविच ने आखिरकार अपने खाते में ओलंपिक स्वर्ण जोड़ लिया है। एएफपी रॉयटर्स। नोवाक जोकोविच ने आखिरकार अपने खाते में ओलंपिक स्वर्ण जोड़ लिया है। एएफपी रॉयटर्स। सामग्री जारी रखने के लिए स्क्रॉल करें। भावुक जोकोविच ने स्वीकार किया कि उन्होंने पेरिस खेलों में अपना पहला ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने के लिए अपना दिल और आत्मा दांव पर लगा दी। रोलैंड गैरोस क्लासिक में 16 साल की उम्र के अंतर को पार करते हुए जोकोविच ने कल पेरिस में ओलंपिक स्वर्ण के लिए अपने लंबे इंतजार को समाप्त करने के लिए अपने सबसे नए एकल प्रतिद्वंद्वी अल्काराज को सात से छः, सात बटा तीन, सात से छः, सात बटा दो से हराया। सैंतीस वर्षीय खिलाड़ी को Beijing, London, Rio de Janeiro और टोक्यो संस्करणों में ओलंपिक दिल टूटने का सामना करना पड़ा। इससे पहले कि शीर्ष वरीयता प्राप्त खिलाड़ी पेरिस खेलों के टेनिस फाइनल में विंबलडन चैंपियन के साथ अपना मुकाबला तय करे।